हेलो दोस्तों, तो बहुत बहुत वेलकम करती हूँ आप सबका फिर से एक नए वीडियो में। तो मेरी पिछली वीडियो की तरह ही इस वीडियो में भी आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी कि मैंने कैसे बनाया, कौन सा premix इस्तेमाल करके बनाया और सारा स्टेप आप सीख पाएंगे, सारा प्रोसेस आप इस cake को बनाने के लिए देख पाएंगे।
तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने जा रही है, पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत कुछ इसमें सीखने के लिए मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो शुरू कर लेते हैं दोस्तों। Bakers ville cake premix का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ इस cake को बनाने के लिए। वेनिला फ्लेवर में है और वेज प्रोडक्ट है। इसका स्पॉन्ज मैंने बनाना बतलाया है अपने चैनल पर, लिंक मैं डाल दूंगी, आप जा करके देख सकते हैं कि इससे मैंने स्पॉन्ज कैसे तैयार किया। बहुत ही अच्छा इससे cake बनता है। तो स्पॉन्ज तो मैंने तैयार कर लिया है, कढ़ाई में मैंने इसे बेक किया और बिल्कुल लो फ्लेम में मैंने कढ़ाई में इसको बेक किया है। बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्ज बना है और एक कप मैंने premix इस्तेमाल किया। तो एक कप premix में 180 ग्राम मेरा आया था premix और एक पाउंड का बहुत ही अच्छा एक पाउंड का cake आप बना सकते हैं एक कप premix आप इस्तेमाल करके। और मेरा जो कप है 180 ग्राम का है और बहुत ही परफेक्ट इससे वन पाउंड का cake बन जाएगा। तो एक कप premix से मैंने बना लिया है ये स्पॉन्ज। तो चैनल पर जा कर के स्पॉन्ज बनाने की recipe ज़रूर देखें। अगर आप इसे ओवन में बेक कर रहे हैं तो 180 डिग्री सेल्सियस पे 30 टू 35 मिनट के लिए आप प्री हीटेड ओवन में बेक कर सकते हैं। अब मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है कप में और इसमें मैं डालूंगी स्ट्रॉबेरी क्रश को। तो आप चाहें तो शुगर डाल के भी शुगर सिरप तैयार कर सकते हैं। आज मैं स्ट्रॉबेरी क्रश का इस्तेमाल कर रही हूँ इस सिरप को बनाने के लिए, क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि cake में थोड़ा स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर भी आ जाए। वैसे तो वैनिला वाला हमारा स्पॉन्ज तैयार हुआ है, लेकिन स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर भी आएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसको मैं मिक्स कर ले रही हूँ और मिक्स करके ये शुगर ये शुगर सिरप के जैसा तैयार कर लिया है मैंने स्ट्रॉबेरी सिरप। अब मैं ले ले रही हूँ टर्न टेबल को और उसके ऊपर एक छोटा सा रुमालिया कपड़ा रख दीजिए, उस पर बोर्ड को रखिए तो काम करने में आसानी होती है। और स्पॉन्ज को मैंने ऊपर रखा है, उस स्पॉन्ज को काट के हमें थोड़ा सा ऊपर से हटाना है। तो थोड़ा सा आप कट कर लीजिए ऊपर से ताकि हमें काम करने में आसानी हो और जो सिरप हम डालें तो वो अच्छे से सोख हो सके। तो ये थोड़ा सा हटाया है, ज़्यादा नहीं हटाया है। और ये रही Whipped Cream जिसको मैंने पिंक कलर में बना के तैयार किया है। Whipped Cream बनाने की recipe मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं दोस्तों, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी और आप जा कर के देख लीजिए Whipped Cream कैसे बनाई जाती है। मैंने पिंक कलर में इसको बनाया है क्योंकि मुझे बेस इसका पिंक रखना है इस cake का। तो एक कप मैंने क्रीम लिया है 240 एम एल।
मतलब जो कप से मैंने प्रीमिक्स लिया, सेम कप से मैंने क्रीम को लिया। तो 240 ml वाले कप में 180 ग्राम आता है प्रीमिक्स, तो मैंने सेम कप का इस्तेमाल किया। तो इससे परफेक्ट आपका एक पाउंड का cake बन जाएगा। अब मैं इसे बीच में से कट करके दो लेयर निकालूँगी स्पॉन्ज का। तो ये दो लेयर कट करके हम लोग इसका तैयार कर लेते हैं। एक बीच में से कट लगाएँ, दो लेयर अपने आप ही निकल जाएगा। ये देखिए, इसे साइड में रख लेते हैं। क्रम्स को हटा दें बोर्ड के ऊपर से ताकि क्रीम में ना आ जाए। क्रम्स को हटा दिया है और अब जो सिरप हमने तैयार किया है स्ट्रॉबेरी क्रश वाला, उसको इसमें डालेंगे। चम्मच की मदद से मैं डाल रही हूँ, देखिए, और इस तरह से डालेंगे ताकि अंदर से सब जगह बहुत ही मॉइस्ट हमारा cake बने। तो स्ट्रॉबेरी वाले सिरप को डाल दिया है। आप शुगर सिरप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Whipped क्रीम को मैंने डाल दिया है और पैलेट नाइफ की मदद से सब तरफ बराबर फैलाएँगे। कुछ इस तरह से फैलाएँगे कि बराबर सब जगह फैले ताकि ऊपर वाला लेयर बिल्कुल बराबर बैठे। और अब स्ट्रॉबेरी क्रश को लिया है और थोड़ा सा मैं क्रश भी इसमें डालूँगी और क्रश इसमें डाल के हम लोग फैलाएँगे। बहुत ही अच्छा लगता है स्ट्रॉबेरी क्रश के साथ, आप बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो क्रश को डाल दिया है और चम्मच की मदद से आप इसको फैला लीजिए। तो मैं चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ सब तरफ बराबर फैलाने के लिए इसको। और अब ऊपर में फिर से एक लेयर cake का रख दिया है और उसके बाद फिर से सिरप को डाल रही हूँ। सिरप को अच्छे से डाल देने के बाद इसके ऊपर फिर से Whipped क्रीम लगाएँ और उसके बाद मैं पहले इसकी थोड़ी सी क्रम कोटिंग कर देती हूँ, उसके बाद ही मैं फाइनल इसमें Whipped क्रीम लगाऊँगी। तो पैलेट नाइफ की मदद से बराबर सब तरफ हल्का हल्का सा Whipped क्रीम लगा के हम लोग क्रम कोटिंग कर रहे हैं। जहाँ से भी क्रश निकल आया है उसको आप बाहर हटा दें ताकि आगे दिक्कत ना हो। अब मैं ले ले रही हूँ Whipped क्रीम को फिर से पाइपिंग बैग में डाल लिया है और नोज़ल को आगे लगा लिया है। कोई भी नोज़ल आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बस हमें इसमें क्रीम लगानी है। तो चारों तरफ हम लोग क्रीम लगाएँगे और ऊपर के साइड में भी लगाएँगे। तो तो टर्न टेबल को घुमाते हुए हम लोग इसके ऊपर क्रीम लगा रहे हैं। ऊपर के साइड में भी लगा देंगे इसी तरह से, सब जगह को कवर कर लेते हैं। ये लगा दिया Whipped क्रीम और अब पैलेट नाइफ की मदद से हम लोग इसको चिकना करेंगे। सब तरफ ऐसे टर्न टेबल को घुमाते हुए करें, पैलेट नाइफ की मदद लें और ऐसे चिकना करें। ऊपर के साइड में भी कुछ इस तरह से हम लोग चिकना कर देंगे। और जहाँ जहाँ भी आपको लग रहा है कि क्रीम थोड़ी सी खाली जगह है, वहाँ क्रीम नहीं लगी है, तो पैलेट नाइफ की मदद आप ले सकते हैं और इस तरह से चिकना करते हुए आप लगा सकते हैं क्रीम को। और अब स्क्रैपर को मैंने लिया है और इसको घुमाते हुए मैं स्क्रैपर से चिकना कर रही हूँ इसको। तो आप देखिए, ये स्क्रैपर को मैंने इस तरह से घुमाया और टर्न टेबल को घुमाते हुए इसे चिकना कर रही हूँ। ऊपर के साइड में भी आप इसकी मदद ले सकते हैं और इस तरह से चिकना कर सकते हैं।
अब मैं पैलेट नाइफ की मदद से इसे चिकना कर रही हूँ। तो ये लगभग हो चुका है दोस्तों। स्क्रैपर में जो कॉम्ब जैसा बना रहता है उससे मैं इसको साइड में डिज़ाइन दे रही हूँ। टर्न टेबल को घुमाते हुए हम लोग सीधा रखेंगे कॉम्ब को। स्क्रैपर में जो कॉम्ब है उसी से मैंने ये डिज़ाइन बनाया घुमाते हुए। तो देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत सा डिज़ाइन बन गया है। और अब नेक्स्ट हम लोग जो इसके ऊपर डिज़ाइनिंग देने जा रहे हैं उसको देखते हैं। तो वन ई नोज़ल का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ इसको डिज़ाइन करने के लिए और इसी नोज़ल के साथ पूरा डिज़ाइन मैं कर दूँगी। वन ई नोज़ल को मैंने पाइपिंग बैग में फिट कर लिया है और इसके बाद इसमें हम लोग क्रीम को फिल करने जा रहे हैं। तो क्रीम ये रही ब्लू कलर की। तो Whipped Cream जो हम मैंने पिंक कलर की बनाई थी उसी में मैंने ये जेल फ़ूड कलर मिक्स कर दिया और ये इस तरह का ब्लू कलर बन गया। तो पिंक कलर में ही मैंने ब्लू कलर को मिक्स किया है और पाइप पाइपिंग बैग के अंदर मैं चम्मच की मदद से एक साइड इस क्रीम को रख रही हूँ, पूरे पाइपिंग बैग में नहीं रख रही हूँ। ये देखिए एक साइड में रख रही हूँ। तो एक साइड में चम्मच की मदद से हम लोग पहले इस वाली क्रीम को रखेंगे, ब्लू वाली क्रीम को। तो बड़े ही आराम से एक साइड हमने ब्लू वाली क्रीम को रख दिया है, ये देखिए। अब मैं इसके अंदर दूसरी वाली क्रीम को फिल करूँगी। तो पहले मैं ब्लू कलर को एक साइड डाल चुकी हूँ। कुछ इस तरह से ब्लू कलर की क्रीम डाल दिया है और अब पिंक वाली क्रीम जो हमने रखी है उस पिंक पिंक वाली क्रीम को हम लोग इसके अंदर डालेंगे। तो दूसरे साइड पे हम लोग पिंक वाली क्रीम डालेंगे। देखिए पाइपिंग नोज़ल वही है, बस अलग अलग जगह पे डाला है। उस तरफ से डाला था पिंक ब्लू कलर और इस तरफ एक तरफ डाला है पिंक कलर। तो चम्मच की मदद आप ले सकते हैं इसको करने के लिए। और अलग अलग क्रीम को मैं इस तरह से लगा रही हूँ ताकि दो तरह का शेड हमारा निकल करके आएगा इसमें। धीरे धीरे प्रेस करते हुए क्रीम को आगे करेंगे ताकि दोनों क्रीम बराबर आगे प्रेस हो और जब निकले तो एक साथ निकले अलग अलग रंग में। तो कुछ इस तरह से प्रेस कर रही हूँ। ये देखिए आगे की तरफ इसे प्रेस करना है और इस तरह से अब तैयार है। चलिए हम लोग इससे डिज़ाइन बनाएंगे। देख सकते हैं आप पिंक कलर भी आ रहा है और ब्लू कलर भी आ रहा है। तो इससे हम लोग को डिज़ाइन बनाना है। वन ई नोज़ल के साथ हम लोग डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन इससे बनता है। देखिए कितनी सुंदर कटिंग इसमें आ रही है Whipped Cream की। ये बस एक बार घुमाया और इस तरह से हमारा एक डिज़ाइन तैयार हो गया। और ऐसे ही हमें बनाना है नेक्स्ट, ये ऐसे घुमा के, ताकि पिंक और ब्लू एक साथ हमारा दिखाई पड़े। देखिए पिंक कलर और ब्लू कलर दोनों के साथ मैं इसको बना रही हूँ और इस तरह से हम लोग पूरा में ऐसे ही डिज़ाइन को कवर कर देंगे।
तो देखिए ये थोड़ा सा छोटा लग रहा है दोस्तों, इसको मैं हटा दे रही हूँ। अगर ऐसे गलती आपसे हो, आप चाकू की मदद से इजीली इसको हटा सकते हैं और फिर से बना सकते हैं। तो ये बहुत सुंदर सा फिर से बन गया और पूरा कवर कर दिया है मैंने इसी तरह से देखिए। और सेम नोज़ल का इस्तेमाल कर रही हूँ और Whipped क्रीम को मस्त बस थोड़ा थोड़ा मैं नीचे के साइड में डिज़ाइन बना रही हूँ इससे। ये बस इस तरह का डिज़ाइन मुझे बनाना है, तो पूरे में मैं नहीं बना रही हूँ, बस कहीं कहीं पे मैं बराबर जगह छोड़ के बना रही हूँ। ये देखिए दो दो करके मैंने बनाया है और अब आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे बनाया है नीचे की साइड में। और ये Whipped क्रीम का काम मेरा हो चुका है और इसके ऊपर फिर से अभी हमें कुछ और भी डिज़ाइन करना है। देखिए आप इसकी जो भी हमने डिज़ाइन बनाया है वो कितना सुंदर दिखलाई पड़ रहा है। अब मैं डालूँगी इसमें शुगर स्प्रिंकल्स को। गोल्डन कलर का मैंने लिया है, आप चाहें तो दूसरा कलर भी ले सकते हैं जो भी आपके पास है। और ये स्प्रिंकल को मैं बीच में यहाँ डालूँगी, तो इस तरह से बीच में स्प्रिंकल डाल देंगे, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगने लगेगा। ये डाल दिया मैंने। अब देखिए ये जो साइड है, इस साइड में भी मैं स्प्रिंकल को छिड़कूंगी। दूर से आप इसे छिड़कें, देखिए ऐसे दूर से छिड़कें। और Whipped क्रीम में बहुत ही ईजिली ये स्टिक हो जाता है, चिपक जाता है। तो दूर से मैं छिड़क रही हूँ, इस पर एक सुंदर सी डिज़ाइनिंग आ जाएगी। और स्प्रिंकल जो यहाँ साइड में दिखलाई पड़ेगा कहीं कहीं पे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो आप इस तरह से दूर से इसे इस तरह से फेंकें और देखिए चिपक जाएगा वो। तो इसी तरह से छिड़कते हुए आप इसे सब तरफ लगा दें। तो ये मैंने सब तरफ लगा दिया स्प्रिंकल को और ऊपर में भी डाल दिया है। और ये हमारा डिज़ाइनिंग भी हो चुका है Whipped क्रीम का। तो हमारा cake तैयार है। अगर आप ये cake बना रहे हैं ऐसे तो आप किसी को भी बना के ये cake दे सकते हैं, लेकिन ये पिंक कलर का बेस लड़कियों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि लड़कियों को पिंक कलर बहुत पसंद आता है। ये हैप्पी birthday cake है, तो मैं इसमें हैप्पी birthday का टैग लगा दी हूँ और कस्टमर के पास जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो दोस्तों ये वाली वीडियो आपको कैसी लगी, ये डिज़ाइन कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बतलाइए। अगर आपके कोई सवाल होते हैं तो वो भी आप मुझसे ज़रूर पूछिए और मैं कोशिश करूँगी आपके सवालों का जवाब दे सकूँ। तो दोस्तों जुड़े रहिए चैनल के साथ, बहुत सारी और भी जानकारी आने वाली है चैनल पर। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों क्या कर रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। तो मिलते हैं फिर से ऐसी जानकारी से भरी हुई वीडियोस के साथ। Thank you.